हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Abani Pradhan। मैं आप लोगों को स्वागत करता हूं Maa Yogamaya Abani Pradhan YouTube channel पर। तो आज हम जानेंगे क्या है बांदा, जाने इसके चमत्कार की असरदायक टोटके। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में कहने से पहले मैं आप लोग को यहाँ कहना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिया गया लाल बटन, उसके बाद में घंटी ऑप्शन को दबाकर हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। हाँ दोस्तों, शेयर तो जरूर करें, क्योंकि आपकी एक शेयर किसी की जिंदगी में उजाला ला सकता है, तो शेयर जरूर करें। तो मैं आपको यहां भी कहना चाहूंगा कि अगर आपने ये मानसिक देवी Maa Yogamaya को अपने गृह में प्रतिष्ठा करना चाहते हो, फैक्ट्री में, व्यवसायिक स्थल में प्रतिष्ठा करना चाहते हो, उसके साथ महालक्ष्मी यंत्र प्रतिष्ठा, बांदा प्रतिष्ठा, गृह शुद्धि, गृह शुद्धि, हवन, ये सब हमारे पंडित लोग के द्वारा करने चाहते हो तो दिए गए नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। भारत के अनेक प्रांतर Maa Yogamaya को प्रतिष्ठा करके बहुत चमत्कार फल पा चुके हैं। आप भी गृह में करें Maa Yogamaya देवी की प्रतिष्ठा और देखें चमत्कार। तो फ्रेंड्स, चलिए जानते हैं पौधे में उगने वाले बांदा, इसका चमत्कार के असर टोटके। दोस्तों, बांदा अथवा बंदल नाम की ये परजीवी वनस्पति सभी बड़े वृक्ष पर उग जाती है, जैसे आम, पीपल, महुआ, जामुन आदि। इसके पतले लाल गुच्छेदार फूल और मोटे कड़े पत्ते पीपल के पत्ते के जैसे बराबर होते हैं। देखा जाए तो यूं तो अलग-अलग प्रकार के बांदा होते हैं, जैसे पीपल का पेड़ पर किसी भी दूसरे पेड़ पर उग जाता है, उसे पीपल का बांदा कहते हैं। इसी तरह नीम, जामुन आदि के बांदा उनके पेड़ पर भी ये बांदा होता है। तंत्र शास्त्र के अनुसार प्रत्येक पेड़ पर उगा बांदा एक विशेष फल देता है। बांदा का धार्मिक और कोई मामलों में तांत्रिक महत्व भी है। चमत्कार की बांदा यह विशेष रूप से चुंबकीय शक्ति प्रदाता जड़ी है। हो सकता है कि आप इसके बारे में जानते हो, आपने किसी एक वृक्ष पर दूसरा वृक्ष निकलते हुए देखा हो। बांदा एक प्रकार का पौधा होता है जो जमीन पर न उगकर किसी वृक्ष पर उगता है।
इसी प्रकार यह एक परोजीव पौधा है। तंत्र शास्त्र के अनुसार प्रत्येक पेड़ पर उगा बंदा एक विशेष फल या परिणाम देता है। अशोक, पीपल, अनार, बरगद, गुल्लर, आम, हरसिंगार, आंवले, ये सब आदि वृक्ष के बांदे का बांदा मिल जाता है। ये पौधे का बांदा मिल जाए तो शुभ मुहूर्त में घर ले आए। लेकिन इसे कब और कैसे लाएँ, इसके लिए किसी जानकारी की मदद मदद लेना ज़रूरी है। अन्यथा आप कठिनाई से भी पड़ सकती हैं। हम आपको दे रहे हैं इस विषय से जुड़ी कोई अहम जानकारी, कोई अहम जानकारी। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कौन सा पौधा का बांदा कैसे काम करता है और कौन सा नक्षत्र में आपको लाना है। इमली का बंदा पुष्य नक्षत्र में लाकर भैरव को अर्पित कर फिर इसे दाहिने हाथ में बांधने से कंपन के रोग में आराम मिलता है। महुआ का बंदा, महुआ के बंदे को विशाखा नक्षत्र में लाकर विधिवत पूजा करने के बाद गले में धारण करने से भय समाप्त हो जाता है। डरावते सपने नहीं आते हैं। शक्ति, पुरुषत्व में वृद्धि भी होती है। कुश का बंदा, कुश के बंदे के बारे में कहा जाता है कि भरणी नक्षत्र में इसे लाकर पूजा के स्थान पर रखने से आर्थिक कष्ट दूर हो जाता है। बैर का बंदा, बैर के बंदे का मूल नक्षत्र में विधिवत तोड़कर लाने के बाद देव प्रतिमा के तरह इसको स्नान कर पूजा करें। इसके बाद इसे लाल कपड़े में बांधकर सीधे हाथ के बाजू में धारण करें, दाएँ हाथ के बाजू में धारण कर लें। इस प्रकार आप जो भी मनोकामना रखोगे वो ज़रूर पूरा हो जाएगी। हर सिंगर का बंदा, हर सिंगर का बंदा, हर सिंगर के बंदे को पुष्य नक्षत्र में पूजा करने के बाद लाल कपड़े में लिपटकर तिजोरी में रखने से आपका कभी धन की कमी नहीं होगी। मघा नक्षत्र में हर सिंगर का बंदा लाकर घर में कहीं भी रखने से समृद्धि एवं संपन्नता में वृद्धि होती है। नीम का बंदा, नीम के बंदे को श्रवण नक्षत्र में लाकर पूजा करने के बाद अपने शत्रु से मात्र स्पर्श करा दे तो उसके बुरे दिन शुरू हो जाता है, उसका बुरे दिन शुरू हो जाता है। बरगद का बंदा, बरगद का बंदा शुक्रवार के दिन लाकर लक्ष्मी जी की बाजू में बांधने से हर कार्य में सफलता मिलते और कोई आपको हानि नहीं पहुँचा सकता। अनार का बंदा, अनार के बंदे को रवि पुष्य के दिन तोड़कर अपने पास रखने से किसी की भी बुरी नज़र नहीं लगती और ना ही भूत प्रेत आदि नकारात्मक शक्तियों का घर में प्रवेश होता है। आम का बंदा, आम के पेड़ पर बांदे को किसी भी एकादशी के दिन लाकर स्नान कराकर पूजा करने के बाद आप भुजा में धारण करने से कभी भी आपकी हार नहीं होती और विजय प्राप्ति होती है। आंवले का बंदा, आंवले का बंदा बुधवार को लाकर, बुधवार को लाकर पूजा करने के बाद दाहिनी भुजा पर बांधने से चोर, डाकू, हिंसक पशु का भय नहीं, कभी नहीं रहता। तो फ्रेंड्स, आज तो आपने जाना क्या है बांदा, जाने इसके चमत्कारिक असरकारक टोटके। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और एक वीडियो तक मैं आपका Abani Pradhan, नमस्कार। माँ आपके मंगल करे। जय माँ, जय माँ जोगमाया।